So welcome back to our channel guys. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं पेटीएम ऐप के बारे में। सो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने पेटीएम के अपडेटेड वर्जन में अपने डेबिट कार्ड का नंबर कैसे देख सकते हो। दोस्तों वैसे तो मैंने इस टॉपिक पे ऑलरेडी अपने इस चैनल पे वीडियो डाला हुआ है दोस्तों, जिस वीडियो को काफ़ी सारे लोगों ने देखा है, उस पर अभी करंटली 20,000 प्लस व्यूज़ हैं दोस्तों। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, वो वीडियो मैंने कम से कम 8-9 महीने पहले डाला था, से लेके अब तक जो है पेटीएम ऐप में काफ़ी सारे चेंजेस आ चुके हैं, काफ़ी सारे ऑप्शन चेंज हो गए हैं, जिस वजह से अब लोगों को प्रॉब्लम आ रही है अपना डेबिट कार्ड का नंबर देखने में दोस्तों। तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा, आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि आप अपने पेटीएम के अपडेटेड वर्जन में अपने डेबिट कार्ड का नंबर कैसे देख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, डेबिट कार्ड का नंबर देखने से पहले आप ये जान लीजिए कि पेटीएम में डेबिट कार्ड जो है वो हमको मिलता कब है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, पेटीएम ऐप में डेबिट कार्ड आपको तभी मिलता है जब आपने अपने पेटीएम ऐप में फुल केवाईसी करवा लिया होगा, तभी आपको पेटीएम ऐप में पेटीएम का डेबिट कार्ड मिलता है दोस्तों। जब आप अपने पेटीएम ऐप में फुल केवाईसी करवा लेते हो तो उसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाता है पेटीएम पेमेंट्स बैंक ओपन करने का। अब वहां पे आप जैसे ही पेटीएम पेमेंट्स बैंक ओपन कर लेते हो तो उसमें आपको एक जो है डेबिट कार्ड भी दिया जाता है। विदाउट बैंक आप डेबिट कार्ड कैसे ले सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है दोस्तों। तो कुछ लोग जो है जिसके पास अभी फुल केवाईसी नहीं होगा तो वो भी लोग हेरने लगेंगे, ढूंढने लगेंगे भैया कि मेरे पेटीएम ऐप में डेबिट कार्ड कहाँ है। तो मैं उनको बताना चाहता हूं दोस्तों, अगर आपके पेटीएम ऐप में फुल केवाईसी नहीं है तो आपको कोई भी डेबिट कार्ड आपके पेटीएम ऐप में शो नहीं होगा दोस्तों। सो दोस्तों जिसका भी पेटीएम में फुल केवाईसी एक्टिवेट है और उसने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को एक्टिवेट कर रखा है, उसको पेटीएम में डेबिट कार्ड जरूर मिला होगा दोस्तों। और अगर वो अपने पेटीएम के डेबिट कार्ड का नंबर देखना चाहता है तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को फुल्ली वॉच कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों आप अपने पेटीएम ऐप में अपने डेबिट कार्ड का नंबर देखने के लिए सबसे पहले अपने पेटीएम ऐप को कर लीजिएगा ओपन। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप थोड़ा नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पेटीएम बैंक का। बाय the way अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है दोस्तों तो आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिल जाएगा राइट साइड में सर्च का, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो पेटीएम बैंक। तब यहाँ पे जैसे ही आप सर्च करोगे आपको वो ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों। उसके बाद आप उस ऑप्शन पे कर दीजिएगा जस्ट क्लिक। अब उस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे आपको अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक का पासकोड एंटर करना होगा। तो आप यहाँ पे पासकोड एंटर कर दीजिएगा। पासकोड आप जैसे ही एंटर करते हो दोस्तों, उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको आपके Paytm payments bank का डेबिट कार्ड भी मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद अगर आप अपने डेबिट कार्ड का फुल डिटेल्स देखना चाह रहे हो तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा view CVV and expiry date, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो दोस्तों, उसके बाद आपको अपने Paytm payments bank का पासकोड एंटर करना होगा। पासकोड आप एंटर कर दीजिएगा अपने डेबिट कार्ड की डिटेल्स को चेक करने के लिए। आप जैसे ही पासकोड एंटर करते हो दोस्तों, उसके बाद आपका जो डेबिट कार्ड होगा वो जो है फुल शो हो जाएगा, जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। तो ऐसे करके आप अपने Paytm payments bank का पासकोड जो है चेक कर सकते हो और अपने डेबिट कार्ड को देख सकते हो दोस्तों। I hope आज के इस वीडियो में आप अपने Paytm का डेबिट कार्ड देखना जान गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all.